हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि bds course क्या होता है। दोस्तों bds दंत चिकित्सा के क्षेत्र में सबसे लोकप्रिय और नामित डिग्री में से एक है। bds भारत में डेंटल सर्जरी का एकमात्र एजुकेशनल और प्रोफेशनल कोर्स है। यह मेडिकल शिक्षा के क्षेत्र में एमबीबीएस कोर्स के बाद छात्रों की दूसरी पसंद है। अगर आप भी एक अच्छा डेंटिस्ट बनकर लोगों की सेवा करना चाहते हैं तो आपको bds कोर्स करना होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल्स में बताने वाले हैं कि bds course क्या होता है, इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए आपके पास, इसके लिए एडमिशन प्रोसेस इसका कैसा होता है, इसमें फ़ीस कितनी लगती है और यदि आप bds कोर्स कर लेते हैं तो आपको कितनी सैलरी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरी डिटेल्स में आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि bds course क्या होता है। bds जिसका फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी, यह कोर्स डेंटिस्ट या फिर दंत चिकित्सक बनने के लिए किया जाता है। इस कोर्स में छात्र को दांत या फिर दांत समस्या और सर्जरी के बारे में आपको यहाँ पे सिखाया जाता है। यह कोर्स पूरे चार साल का चार साल का एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, जिसमें आपको एक साल का इंटर्नशिप भी शामिल है, जिसे आप ट्वेल्थ के पास करने के बाद कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए आपको बता देते हैं कि bds कोर्स करने के लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें bds कोर्स की योग्यता के लिए, तो सबसे पहले आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। ट्वेल्थ आप पीसीबी सब्जेक्ट से पास होने चाहिए, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। ट्वेल्थ में आपका पचास परसेंट मार्क होना चाहिए। यदि आप अच्छे कॉलेज में एडमिशन चाहते हैं bds के, तो आप कोशिश करें कि आप ट्वेल्थ में अच्छा से अच्छा मार्क्स लाए ताकि आपको एक अच्छा कॉलेज मिल सके। तीसरे नंबर पर अगर बात करें तो आपकी उम्र सत्रह वर्ष से अधिक होनी चाहिए। सत्रह वर्ष के अधिक होंगे तभी आप bds कोर्स में एडमिशन आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों आइए बता देते हैं आपको इसका एडमिशन प्रोसेस कैसा होता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें इसके एडमिशन प्रोसेस की, तो इसके एडमिशन प्रोसेस के लिए सबसे पहले आपको ट्वेल्थ पास करना होगा। ट्वेल्थ में आपको पीसीबी सब्जेक्ट के साथ साथ आपको पचास परसेंट मार्क भी लाना होगा ट्वेल्थ में। इसके बाद आपकी उम्र सत्रह वर्ष से अधिक होनी चाहिए। इसके लिए इसके बाद आप नीट के लिए अप्लाई करें। नीट के एग्ज़ाम को क्लियर करने, एंट्रेंस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद उम्मीदवार को कॉलेज में शामिल किया जाता है और वहाँ पे आपका काउंसलिंग किया जाता है। आपके मार्क के हिसाब से आपको bds कॉलेज में एडमिशन मिल जाता है, जहां से आप bds की पढ़ाई पूरा करके एक डेंटिस्ट बन जाते हैं। तो दोस्तों आइए बता देते हैं, जो बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये सवाल रहता है कि bds कोर्स में कितनी फ़ीस लगती है। तो दोस्तों bds course की फ़ीस की अगर हम बात करें तो इसकी फ़ीस डिपेंड करती है कि आप किस राज्य से bds कोर्स कर रहे हैं, किस कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से आप इस कोर्स को कर रहे हैं। यदि आप गवर्नमेंट कॉलेज से करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फीस नहीं देनी पड़ती है, और यदि आप प्राइवेट कॉलेज से करते हैं तो आपको लगभग दो लाख से दस लाख रुपए प्रति कोर्स आपको पूरे कोर्स की फ़ीस पड़ सकती है। तो दोस्तों आइए बता देते हैं आपको, यदि आप bds कोर्स कर लेते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो दोस्तों अगर हम बात करें bds के बाद सैलरी की, तो यदि आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जॉब करते हैं तो लगभग आपको तीस हज़ार से अस्सी हज़ार रुपये प्रति मंथ आपको सैलरी वहाँ पे मिलती है। यदि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब करते हैं या फिर अपना खुद का क्लिनिक खोलते हैं तो वहाँ पे लगभग आप बीस हज़ार से ढाई लाख या फिर उससे ज़्यादा भी आप सैलरी पा सकते हैं। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि bds course क्या होता है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।